हेलो गाइज, वेल्कम बैक तो मैं चैनल और कैसी है मेरी यूटूब फैमिली तो मैं आपके लिए आज देकर आया हूँ एक हॉट एयर गन जो की बहुत बढ़िया प्रवक्ट है और हमें इसकी बहुत आज़कता होती है जब कोई तामान हमें गरम करने के लिए या फिर नट उसे मोल्ट करने के लिए जो हमें देड़त पड़ती है या फिर हम गैस पर करते हैं तो काफी दिक्कत होती है या स्लेंडर से भी करते हैं तब भी दिक्कत होती है उससे चल जाता है उपाई तो होट एयर गन से बहुत ही बढ़िया मोल्ट होती है और चलिए तिखाते हैं तो गाइस यह हमारा हॉट एयर गन ब्लेक टैकर का तो यह मारा अठारा सो वाट का है और इसे मैंने अमाजन से पल्चेज किया था तो यह मुझे अठारा सॉरी बारा सो 68 रुपे का पड़ा था इसमें प्राइज मेंजन नहीं है क्योंकि मैंने अपने अकाउंट से पे किया इसके लिए तो यह तो जल्दी से इसे देख लेते हैं इसकी पैकिंग पैकेजिंग तो ज्यादा खास नहीं थी है अमाजन वालों ने ज्योंकि टूटने की चीज नहीं थी काफी मजबूत हार्ट ब्लास्टिक हैस की तो चले जल्दी से शुरू करते हैं हाँ तो यहां से हम इसे खोल लेते हैं और यह हमने टेप को काटा और इस में से देखते हैं क्या निकलता है काफी हाड पैक्विल एसकी पैक्विल तो सब्प्त यह भी है तो यह हमारी ब्लेक डेगर हैं कि मसी जो काफी अच्छी क्वाइलिटी काफी अच्छी काफी तो ये काफी है तो चलिए इसको देखते हैं के इसका जो वायर है कर दी तो मीटर का वायर है जो कि अब शीन सकते हैं जो कि अब एप लाइं डो इसको लगाते हैं पहलग में तो अब जब की ओं आप आप अवाज समसकते हैं इसकी यह इसकी आवाज है तो मैं दिखाता हूँ अभी इसको मोल्ड करके तो गाई पहले से यह पीवी सी का जो पाइप था इस गंसे ही मैंने इस सीदा कर लिया है अब मैं इसे आपको मोल्ड करके दिखाऊंगा तो गाई यह देखो यह मोल्ड होचता है कितनी इजी तरीके से मोल्ड हो जाता है यह देखो यह कितना इजी और गाई एक यह है कि इसको आप गैश कोई सीदी सेयभांगेस कर सकते हैं इसको आप तरशा हisiaj कर सकते हैं कि और इसको आप च्वाप और हभी बनाना हुए तो बॉक्सी उटा सकते हैं CARE तो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ अगर आपको जो बॉक्स बना ना तो कैसे बनाओ गया यह तेखो यह कितना सॉफ्ट हो गया जिए गरम हो जाता है इसे चूने से पहले इसे यूज करने से पहले आप ग्लैप्स पहलने है कि पपड़े के जो ग्लैप्स आते हैं इन यह इसी सेफ में डिल चुका है अब जहें कहीं नहीं जाने वाला इसी जिए इसको आप चौकोड़ा भी कर सकते हैं दो लगनी लीजिए और यह करके इसी के ऐसे कर दीजिए तो यह चौकोल हो जागा और यह गाइज यह हमारत फोर इंची वाला जो पाईप है यह वह इसक इन्हेंस काफी ज्यादा मोटी होती है करीब 2 या 3 mm की होगी तो इसको भी मैं ट्याकर मसीन से ही फ्लैट किया हूँ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में जब तक के लिए जैहिंद जैवारत